iOS 16 के फीचर्स मैंने पहले भी वेरियस वीडियोस में बताए हैं, लेकिन इस वीडियो में आपको जो iOS 16 के फीचर्स बताऊंगा वो मेरे को भी नहीं पता थे, तो हो सकता है कि आपको भी नहीं पता होंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं नाम Amit, welcome back to ologyntech in Hindi. It's time for technology. अब एप्पल हमको क्लियरली बोलता है कि हमको iPhone को एक्सट्रीम हीट में नहीं यूज करना है। तो कितनी बार लोग अपने iPhone को कार के डैशबोर्ड में रख लेते हैं and on top of that उस फोन को चार्ज कर रहे होते हैं। तो अब आपको लॉक स्क्रीन पे एक मैसेज देखने को मिलेगा, that is charging on hold, charging will resume when iPhone returns to normal temperature. तो अगर आपको कोई ऐसा मैसेज देखने को मिलता है लॉक स्क्रीन पे तो आपको समझ जाना है कि आपका iPhone एक्सट्रीमली हीट हो चुका है। अब अगर आपको कोई भी इमेज को कन्वर्ट करना है तो आपको उस पर्टिकुलर इमेज को सबसे पहले फाइल्स में लेके आना है, या फिर अगर वो इमेज ऑलरेडी फाइल्स में तो उस पर्टिकुलर इमेज पे आपको लॉन्ग प्रेस करना है, यहाँ पे आपको क्विक एक्शंस दिख जाएगा एंड उसके बाद अब आपको कन्वर्ट इमेज का ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पे। तो जैसे आप कन्वर्ट इमेज में क्लिक करोगे तो अब उस पर्टिकुलर इमेज को आप कन्वर्ट कर सकते हो इनटू अ जेपीजी, पीएनजी या फिर HEIF। तो कहने का मतलब कोई भी इमेज को कन्वर्ट करना है तो ये आपको इनबिल्ट अब फाइल्स में देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट फाइल्स में आपको एक और ऑप्शन मिलता है जो आपको मैकबुक में देखने को मिलता था, that is अभी आप मल्टीपल इमेजेस को यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद जैसे ही लॉन्ग प्रेस करोगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा न्यू फोल्डर विद 3 आइटम्स। इस पे क्लिक करोगे तो ये तीनों इमेजेस एक फोल्डर में चले जाएंगे एंड वो फोल्डर को आप रीनेम भी कर सकते हो। तो अगर आपको लंबा चौड़ा मेथड फॉलो नहीं करना है कि ट्रिपल डॉट पे क्लिक किया, न्यू फोल्डर क्रिएट किया, फिर फाइल्स को जाके कॉपी करके वहां पे जाके पेस्ट किया, तो ये डायरेक्टली आपको एक ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। अब कितनी बार ऐसा होता है कोई प्राइस कहीं पे लिखी हुई होती है in a different currency, say for example dollars में, एंड आपको सफारी ओपन करके या फिर कोई ऐप में जाके उस करेंसी को इंडियन रुपीस में कन्वर्ट नहीं करना है, तो आपको एक आसान मेथड मिल जाता है। That is अब आपको सिर्फ इतना ही करना है कि आपको आपकी Camera ओपन कर लेनी है एंड पॉइंट करना है उस पर्टिकुलर करेंसी के तरफ। तो जैसे आपकी Camera फॉर एग्जांपल यहाँ पे हंड्रेड डॉलर्स पे पॉइंट करेगी, आपको कुछ ही टैप से उस करेंसी को रुपीस में कन्वर्ट करके बताएगा। इतना ही नहीं, अगर कोई और लैंग्वेज में कहीं कुछ लिखा हुआ है एंड आपको इसको ट्रांसलेट करवाना इंग्लिश में, तो आपके iPhone की Camera इतनी पावरफुल है कि जैसे ही आप एम करोगे उस पर्टिकुलर वर्ड के तरफ, आप उन वर्डिंग्स को इंग्लिश में ट्रांसलेट भी कर सकते हो। एंड ये सारा प्रोसेस Camera के अंदर इनबिल्ट हो चुका है। ऑफकोर्स आप ट्रांसलेट के ऐप में जाके भी ये प्रोसेस फॉलो कर सकते हो, लेकिन अगर आपको ट्रांसलेट के ऐप में भी नहीं जाना है तो सिंपल Camera के थ्रू आप कोई भी करेंसी को कन्वर्ट कर सकते हो, एज वेल एज लैंग्वेज को भी ट्रांसलेट कर सकते हो। तो नेक्स्ट टाइम अगर आप एप्पल की कोई वेबसाइट पे जाते हो जहां पे आपको फ्रेंच में सब लिखा हुआ मिलता है एंड आपको उसको ट्रांसलेट तो करना ही है एंड प्लस आपको जानना है कि इंडियन रुपीज में कितना होता है, तो ये चीज बड़ी आसानी से आपका Camera करके देगा। अब प्रीवियसली मैंने आपको बताया था कि फोटोज के अंदर एल्बम्स में जाके कोई भी पिक्चर्स को आप फिल्टर कर सकते हो, लेकिन अब आपको ये ऑप्शन सिर्फ एल्बम्स में नहीं, बट ऑल फोटोज में भी देखने को मिल जाता है। दैट इज़ लाइब्रेरी में आने के बाद आप ट्रिपल डॉट पे जैसे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको क्लिक करना है फिल्टर्स पे, एंड अब आपकी जितनी भी बड़ी लाइब्रेरी ऑफ फोटोज हो आप इनको फिल्टर कर सकते हो in the form of favourites, या फिर अगर आप चाहते हो कि एडिटेड पिक्चर्स आपको दिखाना चाहिए तो वो सिलेक्शन भी आप यहाँ से आके कर सकते हो। फिलहाल हम एडिटेड पे आएंगे एंड इसको डन करेंगे तो अब मेरे को वही पिक्चर्स यहाँ पे दिखेंगे जो एडिटेड होंगे। अब लॉक स्क्रीन पे अगर आपको बहुत सारे नोटिफिकेशंस आए तो आपको इसको लेफ्ट साइड ड्रैग करके क्लियर करने की जरूरत ही नहीं है। अब आपको एक आसान मेथड मिल जाता है, दैट इज आपको करना इतना ही है कि इस पर्टिकुलर नोटिफिकेशन को left side all the way drag कर देना है एंड ये जो नोटिफिकेशन वो क्लियर हो जाएगा। अब सपोज एप्पल म्यूजिक में आप कोई सॉन्ग सुन रहे हो, फॉर एग्जाम्पल ये वाला सॉन्ग है एंड मेरे को ये सॉन्ग बहुत ही पसंद आया है। अब मेरे को इस पर्टिकुलर सॉन्ग का जो आर्टिस्ट है उस आर्टिस्ट के सारे डिटेल्स जानने हैं, तो मेरे को एक सिंपल सा टैप करना है। दैट इज यहाँ पे जैसे मैं स्पॉटलाइट ओपन करूंगा तो यहाँ पे एक मेरे को टैब दिख रहा है, इस टैब पे जैसे मैं क्लिक करूंगा इस आर्टिस्ट के बारे में सारे डिटेल्स मैं यहाँ पे देख पाऊंगा। दैट इज क्या डेट ऑफ बर्थ है, क्या कंट्री ऑफ सिटीजनशिप है, इस आर्टिस्ट के और कौन से सॉन्ग्स है। तो बेसिकली आपको कोई भी आर्टिस्ट के बारे में डिटेल्स जानना है तो आपको सिर्फ स्पॉटलाइट में आना है एंड सारे डिटेल्स आपको वहां पे देखने को मिल जाएंगे। अब अगर आपको किसी ने कोई पीडीएफ फाइल भेजा है तो अब आपको उस पीडीएफ फाइल में टेक्स्ट बॉक्स का ऑप्शन मिल जाता है। तो क्या है टेक्स्ट बॉक्स, आइए बताता हूं। तो अगर आपको किसी ने सेंड की एक पीडीएफ फाइल, आपको सबसे पहले यही करना है कि उस पीडीएफ फाइल को फाइल्स में सेव कर लेना है, या फिर अगर फाइल्स में ऑलरेडी एक पीडीएफ फाइल है तो उसके ऊपर क्लिक कर लेना है एंड उसके बाद यहाँ पे आपको जो पेन आइकन दिख रहा है इस पे क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे आप जैसे क्लिक करोगे अब आप देख सकते हो टेक्स्ट बॉक्स का जो ऑप्शन है वो एक्टिवेट हो चुका है। अब यहाँ पे टैप करने के बाद आपको क्लिक करना है प्लस पे एंड टेक्स्ट फॉर्म बॉक्स पे क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे कोई भी पीडीएफ फाइल पे कुछ भी आप लिखना चाहते हो तो वो तो लिख ही सकते हो, एज वेल एज प्लस पे क्लिक करके आप ऐड सिग्नेचर भी कर सकते हो। तो अगर आपको किसी ने कोई फॉर्म भेजा है तो वहां पे आपका नाम भी डाल सकते हो एंड आपका सिग्नेचर भी अटैच कर सकते हो एंड उसके लिए आपको एक स्क्रीनशॉट लेने की जरूरत नहीं है, आप ये चीज डायरेक्टली आप पीडीएफ में कर सकते हो। अब अगर आपके iPhone को आपको शट डाउन करना है या फिर रिबूट करना है तो जो प्रोसेस है काफी लंबा चौड़ा है, आपको बहुत सारे बटन्स यहाँ पे प्रेस करने पड़ते हैं। लेकिन what if मैं आपको ये कहूँ कि दोनों काम आप सीरी से करवा सकते हो, तो जी हाँ, सीरी से आप शट डाउन भी करवा सकते हो और रिबूट भी करवा सकते हो आपके iPhone को। एंड उसके लिए आपको सिर्फ इतना ही करना है, सबसे पहले सीरी को एक्टिवेट करना है एंड यहाँ पे आपको कमांड बोलना है shut down.
Just to confirm, you want to power off this device.
तो अगर यहाँ पे मैं कंफर्म बोलूंगा तो ये वाला iPhone जो है वो शट डाउन हो जाएगा। एंड अगर मेरे को इस पर्टिकुलर iPhone को रीस्टार्ट करना है तो फिर जो मेरे को कमांड बोलना है that is reboot.
Just to confirm, you want to restart this device.
तो बस कुछ ही कमांड्स में आपका जो iPhone है वो शट डाउन या फिर रीस्टार्ट हो जाएगा। अब आपको ये तो पता ही है कि iOS 16 में आप बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हो कोई भी पिक्चर से, लेकिन what if आपको एक नहीं बल्कि मल्टीपल पिक्चर से उसका बैकग्राउंड रिमूव करना है तो फिर आपको फोटोज में नहीं आना है, रादर आपको आना है फाइल्स में। तो ये फीचर बहुत ही काम का है, ध्यान से सुनना। तो सबसे पहले आपको ये करना है कि इसको सिलेक्ट कर लेना है। फॉर एग्जाम्पल इन दो पिक्चर्स का मेरे को बैकग्राउंड रिमूव करना है तो दोनों को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे इसको लॉन्ग प्रेस करना है एंड नेक्स्ट आपको क्लिक करना है क्विक एक्शंस।
यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा रिमूव बैकग्राउंड का। तो रिमूव बैकग्राउंड पे जैसे क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो दोनों ही पिक्चर से बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है। तो इस तरीके से अगर मल्टीपल पिक्चर्स का बैकग्राउंड रिमूव करना है तो आप फाइल्स में आके ये चीज कर सकते हो। तो iOS 16 के ये फीचर्स आपको इंटरेस्टिंग लगे तो इस चैनल को अप्रिशिएट करने के लिए आपको सिर्फ इतना ही करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करिए। देखते रहिए ologyntech in hindi और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।